नमस्कार आज वर्ल्ड यूथ स्किल डे है यानि कि विश्व युवा कौशल दिवस ये दिन तो भारत के लिए यूएन के द्वारा बना गया भारत को विशेश रूप से इंटर्णरी बहुत सेलिब्रेट करना चाहिए ये जो सरकार हमारी है इन्होंने स्किल डेवलेप्मेंट पे कुछ काम किया 2015-16-17 में मैंने देखा कि स्किल डेवलेप्मेंट पे काम तो बहुत हो रहा है और जो एजेंसी जा रही हैं उनके आने के बाद वो स्किल डेवलेप्म करती थी नौकरी दिखा करके अपना पैसा भी ले लेती थी और रियल स्किल भी बिल्ड नहीं होता था तो जहां पर सबसीडी आती है वाँ घुटाला आ जाता है ऐसा नहीं मैं कह रहा हूँ कि बड़ा घुटाला हुआ पर सबसीडी गर्विन्ट पेमिन्टश इसके साथ में इस प्रकार की समस्याय आना सभाविक है सरकार ने मैसूस किया कि ये रियल इमपैक नहीं आरा तो उनने पेमिन्स डिले परणाओएं करी पेमिन्स डिले हुई तो एजिन्सी बंद होई जब पेमेंट डिले हुई उनको लोन लेना पड़ा स्केलिंग के लिए तो और समस्य आई चाइना में आज मैं देखता हूँ कि जब वहां स्केल डिवलेप्मेंट होता तो उनकी मैन पावर सवाचार गुना जाधा मैन पावर कॉंपेटेंट बन जाती है चाइना की मैन पावर साड़े साथ गुना जधा मैन पावर स्कील्ड है आज इसलिए चाइना को वर्ल्ड का फैक्टरी माना गया वियत नाम बहुत तेज ग्रो किया तो आज यह समय स्किल बिल्डिंग के बहुत सरे स्टार्ट अपस आए मैं उन सब भी start-ups को बढ़ाई देता हूँ सरकार को मैं आग्रे करूँगा कि इसके उपर और काम किया जाए आपने इसकी ministry में फोकस किया इसकी ministry में समय लगाया पैसा allocate किया और इसको जितना जादा हो सके हम लोग को variable linked incentives इसके build करने चाहिए अभी बड़ा पाएंगे private corporations के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो partnership करें कि उनको factory में जो skill चाहिए वो skill building agencies के साथ में आने की जो training companies हैं उनको बोलें कि भाई आप तुम ये skill build करके दो मुझे आम लोगों में जैसे skill build होता है मैं उनको नौकरी दे दूँगा तो इस तरह के बहुत सारी partnerships possible है पर बेराल मैं सबको बढ़ा ही दूँगा और अगर आपके अंदर will है तो आप skill build कर सकते हैं ये आपने बहुत दफा सुना मैं इस बात को फिर से याद ज़रा देना चाहता हूँ क्या अगर आपके पास एक मजबूत will है तो आप skill develop कर पाएंगे as an individual आप आज देखिए कि आपके अंदर किन skills की कमी है और उस पर focus करिए देखिए किन skills की कमी है उन पर focus करिए किन skills की कमी है उन पर focus करिए